नमस्कार साथियों, मैं मनीष भारती संस्कृति आईएएस प्लेटफॉर्म पर आप सभी का स्वागत करता हूं। साथियों, यदि आपको याद हो तो पिछले कुछ दिन पहले मैंने आपके साथ एक टॉपिक पर चर्चा किया था और दरअसल वो टॉपिक यह था कि भारत के रक्षा मंत्री राजनाथ सिंह जी ने एक जो न्यूज एजेंसी है एएनआई, उसके साथ इंटरव्यू किया था और उस इंटरव्यू में उन्होंने एक बात कहा था Pok को लेकर के, पाक ऑक्यूपाइड कश्मीर को लेकर के, और उन्होंने कहा था कि भारत को इसके लिए शक्ति प्रदर्शन नहीं करना पड़ेगा, Pok खुद ही भारत में शामिल हो जाएगा। शक्ति प्रदर्शन करने का तात्पर्य यहाँ उनका था मिलिट्री ऑपरेशन से, यानी को भारत की भारत को सैन्य कार्रवाई करने की आवश्यकता नहीं है, खुद ही ऐसे हालात बन जाएंगे वहां पर Pok में कि वह खुद ही भारत का हिस्सा बन जाएगा। और उनका कहीं ना कहीं जो नज़र था, ध्यान देना दिलाना था, वह वहाँ के इकोनॉमिकल कंडीशन पर था। और उनका कहना था कि भारत के हिस्से में जो जम्मू कश्मीर अभी है वहाँ पर जब से 370 खत्म किया गया है तब से वहाँ पर जो है सुरक्षा के दृष्टिकोण से भी देखेंगे, समृद्धि देखेंगे आप, वहाँ आर्थिक स्थिति देखेंगे, विकास दर देखेंगे, या तेजी देखा गया, पर्यटन में भी सुधार आया है। इसको देखते हुए Pok के जो निवासी हैं वे भी खुद ही डिमांड करने लग जाएंगे कि वे भारत के साथ जाना चाहते हैं और पाकिस्तान ने जो अवैध कब्जा उन पर करके रखा है उसको वहां से वो खदेड़ देंगे। अब ये बात अभी से एक सप्ताह पहले का है, ठीक है, आप जाकर के करंट अफेयर्स के प्लेलिस्ट में देखिएगा, मैंने इस पर एक लेक्चर आपको पूरे पढ़ाया हुआ है। अब देखिए, जब ये बात कहा गया तो बहुत सारे लोगों ने कहा कि ये यूं ही कहा जा रहा है, भारत सरकार इसको बहुत ज़्यादा चढ़ा बढ़ा करके कह रही है, ऐसा कैसे हो सकता है। लेकिन एक सप्ताह भी नहीं बीता और Pok में बहुत बड़ा जो है मूवमेंट देखने को मिला है और एक तरह से यह कह सकते हैं कि पाकिस्तान में गृह युद्ध जैसे हालात उत्पन्न हो गए हैं। अब मैं ऐसा क्यों कह रहा हूं, जरा पर यहां पर आप देखिए, भारत में शामिल होना चाहते हैं Pok के लोग। ये जो तस्वीरों में आपको दिख रहा है दरअसल जो है वहां की स्थिति बयान कर रहा है। मैं भी आपको बहुत सारे तस्वीर दिखाने वाला हूं कि किस तरह से वहां की स्थिति जो है अभी बद से बदतर होते जा रही है। अगर न्यूज़पेपर के कटिंग पर आप नज़र दौड़ाएं तो यहाँ पर देखिए न्यूज़पेपर में क्या-क्या कहा जा रहा है। यहाँ पर देखिए, एंटी गवर्नमेंट प्रोटेस्ट किया जा रहा है, पुलिस के साथ झड़प भी हुआ है। Pok में जो एक्टिविस्ट हैं उनका कहना है कि इंडिया जो है उनकी मदद करे। यहाँ पर ये देखिए एक लाइन यहाँ पर है, is Pakistan losing its grip on POK. तो पाकिस्तान का पकड़ जो है Pok पर से अब ढीला पड़ता जा रहा है, वह हाथ से छूटता नजर आ रहा है। ये तस्वीर आपको दिख रहा है, इस तस्वीर के माध्यम से देखिए यहाँ पर भारत का झंडा आपको दिख रहा है। देखिए दो तीन कंडीशन है, दोनों तीनों कंडीशन पर आप नजर दौड़ाइए। यहाँ पर एक तो भारत का झंडा आपको नजर आ रहा है, दूसरा देखिए, ये पाकिस्तान का फ्लैग नजर आ रहा है और ये तीसरा फ्लैग किसका है? आपको पता है तीसरा फ्लैग किसका होता है? आपको ध्यान होगा कि जब 370 लागू था तब आपको पता होगा कि कश्मीर को एक विशेष स्टेटस मिलता था, ठीक है, और दोहरी नागरिकता मिलती थी कश्मीर में रहने वाले लोगों को, और इसके अलावा वहां के लोगों का एक अपना अलग फ्लैग भी होता था कश्मीर का। 370 खत्म हो जाने के बाद भारत में ये सारी स्थितियां बंद हो गई। ये जो फ्लैग आपको दिख रहा है ना, ये वाला फ्लैग देखिए, यहां से ये ऊपर वाला चीज जो मसला दिख रहा है, ये वही फ्लैग है जो कश्मीर के लोगों का फ्लैग था और जो वो शुरू से अपना उस फ्लैग पर दावा करते रहे हैं, ठीक है। तो यहाँ पर देखिए अब कहना क्या है इनका, इनका डिमांड है, Pok के जो लोग हैं इनका ये डिमांड है पाकिस्तान सरकार से कि या तो हमें ये फ्लैग दे दो, कहने का तात्पर्य है कि हमें स्वतंत्र कर दो, Pok जो है स्वतंत्र हो जाए, हम पाकिस्तान के अंतर्गत नहीं रहना चाहते, या फिर दूसरी कंडीशन, हम भारत के साथ जाना चाहते हैं। देखिए भारतीय फ्लैग दिखाया जा रहा है ना, वहां पर लोगों के द्वारा ये दिखाया जा रहा है कि या तो हम अपने स्वतंत्र रूप में जाना चाहते हैं या फिर हम भारत के साथ जाना चाहते हैं, लेकिन हम किसके साथ नहीं रहना चाहते। तो यहाँ देखिए पाकिस्तान का फ्लैग है ना, इन्होंने स्पष्ट रूप से क्रॉस का निशान लगाया हुआ है कि हम पाकिस्तान के साथ नहीं रहना चाहते। ये यहाँ पर तस्वीर के माध्यम से कहते हैं ना कि एक तस्वीर जो है वह हजारों शब्दों पर बहुत ज्यादा भारी पड़ जाता है, वही यहाँ पर आपको देखने को मिल रहा है। दूसरे तस्वीर पर ध्यान दीजिए, यहाँ पर ये पुलिस की गाड़ी है, ठीक है, और जो Pok के लोग हैं, आम शहरी हैं, आप देखेंगे वहां खदेड़ दिया पुलिस को, उन्होंने आर्मी को खदेड़ दिया वहां से। आर्मी और पुलिस जो है उस क्षेत्र को छोड़ करके भाग खड़ी हुई है पाकिस्तान की, ठीक है। और फिर देखिए वहां की जो गाड़ी वगैरह है उसको लोग पलट दे रहे हैं, ये आपको यहाँ पर देखने को मिल रहा है। दूसरी बात यहाँ पर आप देखिए, इस जगह पर भी यही चीजें आपको देखने को मिल रहा होगा। इस अखबार पर आप देखिए किस तरह से जो है protest चल रहा है, डिमांड मर्ज विथ इंडिया, यानी वहां के लोग जो है ये डिमांड कर रहे हैं कि मुझे भारत के साथ मिल जाना है, हम भारत के साथ ही रहना चाहते हैं। देखिए यहाँ पर हजारों लोगों की तादाद जो है सड़कों पर आ गई है protest करने के लिए जम्मू कश्मीर में, और वहां पर इस वजह से क्या हुआ है, क्लैश हुआ है, जो वहां के पाकिस्तान के आर्मी हैं और आम शहरी हैं Pok में रहने वाले, इनके बीच क्लैश हुआ है और कहा जा रहा है कि 100 से अधिक लोग इसमें घायल भी हुए हैं। बड़े स्तर पर ये चीजें अभी देखी जा रही है। ये हिस्सा जो है वह Pok वाला हिस्सा पर जाता है, पाक ऑक्यूपाइड कश्मीर, और यह हिस्सा जो है गिलगित बाल्टिस्तान का पड़ता है, Pok का ही एक्सटेंशन फॉर्म आप कह सकते हैं। यह जो लाइन आपको दिख रहा है ना, ये पूरा लाइन जो आपको दिख रहा है, ये इसको कहा जाता है एलओसी, लाइन ऑफ कंट्रोल, यहाँ कारगिल है। तो ये पूरा हिस्सा जो है ये है तो भारत का, लेकिन अवैध रूप से ये पाकिस्तान के कब्जे में बना हुआ है। तो यहाँ पर इसी एरिया को फ्री करने की बात कही जा रही है यहाँ के लोगों के द्वारा। ये मसला क्लियर हो गया। अब देखिए ये तस्वीरें आपको दिख रहा है, सबसे पहले इन तस्वीरों पर आप नजर दौड़ाइए। देखिए यहाँ पर लोग किस तरह से जो पुलिस है वहां से भाग खड़ी हुई है, आर्मी वहां से छोड़ करके भाग गई है और लोग जो है बड़े स्तर पर घर से बाहर निकल आए हैं। और लोगों का ये कहना है कि जब तक अब हम पाकिस्तान से आज़ाद नहीं हो जाते हैं, हम भारत के साथ नहीं मिल जाते हैं, तब तक ये झड़प जो है जारी रहेगा, तब तक हम अपने घरों में नहीं जाने वाले हैं। दूसरी बात, यहाँ पर पाकिस्तान के ध्वज को जगह जगह पर जलाया गया और इसके अलावा भारतीय ध्वज को जो है भीड़ में ऐसा देखा गया है कि भारतीय ध्वज को फहराया गया है। ये भारत की तरफ से नहीं कहा जा रहा, ध्यान रखिएगा। ये जो बहुत सारी बातें जो जानकारी दी जा रही है, दरअसल आप कह सकते हैं कि पाकिस्तान के रहने वाले लोग जो हैं, वहाँ के पत्रकार जो हैं, वहाँ के अखबार के द्वारा ही ये सब कहा जा रहा है। जैसे कि डॉन के बारे में आप जानते हैं, डॉन अखबार ने कहा कि स्थिति इतनी खराब हो गई है कि जो लोग प्रदर्शन कर रहे थे वे शांतिपूर्ण प्रदर्शन कर रहे थे, निहत्थे थे, लेकिन वो अपनी मांगों को लेकर के इस तरह से अड़े हुए हैं कि वहां पर पुलिस और आर्मी को आंसू गैस के गोले दागने पड़े, ठीक है, और पूरे एरिया में धारा 144 लगाना पड़ा। भारतीय फ्लैग लोग दिखा रहे थे। ये डॉन अखबार का कहना है। डॉन अखबार पाकिस्तान का बहुत ही प्रतिष्ठित अखबार है। जब भारत पाकिस्तान एक ही साथ हुआ करता था, यानी कि आज़ाद ये दोनों मुल्क नहीं हुआ था और पाकिस्तान नया राष्ट्र के रूप में नहीं आया था, उससे पहले ही जो है डॉन अखबार चला करता था। तो बहुत प्रतिष्ठित और पुराना अखबार है पाकिस्तान के में। तो डॉन अखबार का ये सब जो है कहना है। और उसके बाद यहाँ पर देखिए, ये लोग वहाँ के बहुत सारे ऐसे व्यक्ति नजर आएंगे जो कि सामाजिक कार्यकर्ता है, पत्रकार हैं, उनके द्वारा ही ये सब सूचना दिया जा रहा है। और ऐसे लोग जो कि भारत के हिस्से में जो कश्मीर है, कश्मीर घाटी है, वहां जो रहने वाले सामाजिक कार्यकर्ता हैं, एक्टिविस्ट हैं, वो भी इस बात को लेकर के जानकारी देख रहे हैं। क्योंकि अब देखिए वहां से जगह तो एक ही जगह पर जाता है, अब जो व्यक्ति यहाँ रह रहा है और इस जगह पर अगर वहाँ बॉर्डर के उस पार झड़प हो रहा है तो इसे तो जानकारी होगा ही। तो ये लोग भी जानकारी दे रहे हैं। तस्वीर इधर से भारत के तरफ जो खड़े हैं लोग यहाँ पर, ये बॉर्डर पे भारत के तरफ जो लोग खड़े हैं, इनको यहाँ की चीजें दिख रही है, बॉर्डर के उस पार क्या चल रहा है, ठीक है। तो वहां से ये तस्वीरें लेकर के अपने अपने सोशल मीडिया साइट पे डाल रहे हैं और फिर ये सारी तस्वीरें जो है अभी दुनिया भर में फैल रही है। अब देखिए किस तरह से जो है यहाँ पर किया जा रहा है। लोग जो है यहाँ पर सड़कों पर उतर आए हैं और जितने भी पाकिस्तान के फ्लैग हैं उसको हटाया जा रहा है, पाकिस्तान के फ्लैग को जलाया जा रहा है, वहाँ के नेताओं का पुतला दहन किया जा रहा है, लोग हजारों लोग जो है सड़कों पर आ गए हैं। तो ये जो स्थिति है वह अब चिंता का सबब इतना बन गया है कि पाकिस्तान के प्रशासन ने हाथ खड़ा कर दिया है। Pok के लेकर के पाकिस्तान की आर्मी वहां से निकल गई है। यहां पर देखिए Mirpur pakistan occupied kashmir Pok, Mirpur की स्थिति आप यहां पर देख सकते हैं। पूरा वीडियो है, आप जाइएगा यूट्यूब पे, सोशल मीडिया साइट पे ढेर सारे वीडियोज आपको देखने को मिल जाएगा। और किस तरह से यहाँ पर, और इस वीडियो में क्या-क्या लोग नारा लगा रहे हैं। यहाँ पर साजिद यूसुफ शाह, साजिद यूसुफ शाह जो है वह आप कह सकते हैं सामाजिक कार्यकर्ता हैं, एक्टिविस्ट हैं और वो भारत के हैं, भारत में जो कश्मीर का हिस्सा है उधर से हैं और जानकारी इसको लेकर के लगातार वो देते रहते हैं। ये हमेशा इनके एक्स प्लेटफॉर्म पर आप जाकर के देखिएगा, ये बताते रहते हैं कि कश्मीर में किस तरह से विकास हुआ है। और इस, इनका कहना है कि इसी बात से जो Pok के लोग रहने वाले हैं वो लालायित हुए कि हमें भी भारत के साथ जाना चाहिए। We will take freedom, why we not we demand freedom, we trying freedom. इनका कहना है कि हम आज़ादी लेकर के रहेंगे, हमें आज़ादी के लिए प्रयत्न करना चाहिए, पाकिस्तान से आज़ाद होने की ये बातें कही जा रही है। इसके अलावा देखेंगे द हिंदू ने वही बयान दिया है जो मैंने कहा था, रक्षा मंत्री राजनाथ सिंह ने कहा था कि हमें जो है मिलिट्री ऑपरेशन की आवश्यकता नहीं पड़ेगा, हम बहुत बेहतर काम कर रहे हैं, कश्मीर को विकास के रास्ते पर ले जा रहे हैं और इस वजह से वहाँ के लोगों में यह उम्मीद जगेगा कि यदि हम भारत के साथ रहते हैं, भारत द्वारा शासित किए जाते हैं, तो निश्चित तौर पर हमारा जीवन स्तर भी बेहतर हो जाएगा। और इनका कहना है कि हम मूवमेंट इसीलिए भी आर्मी का नहीं करना चाह रहे हैं क्योंकि Pok में जो रहने वाले लोग हैं वह पाकिस्तानी नहीं हैं। Pok में जो रहने वाले लोग हैं, गिलगित बाल्टिस्तान में रहने वाले लोग जो हैं वो तो हमारे ही हैं, भारत के हैं, क्योंकि उस पर अवैध रूप से अधिकार कर रखा है पाकिस्तान ने। तो यही बात जो है द हिंदू ने भी यह यहाँ पर कहने की कोशिश की है। यहाँ पर देखिए यूसुफ शाह ने यही फ्लैग जो दिखाया जा रहा है, जगह जगह ये फ्लैग पूरा Pok में लगा हुआ है, गिलगित बाल्टिस्तान में लगाया गया है, सड़कों पर लगाया गया है। और ये जो अब देखिए इतनी स्थिति खराब है कि पूरे शहर में आप कह सकते हैं पूरे Pok में इस तरह के फ्लैग लगा दिए हैं लोगों ने, लेकिन किसी भी पाकिस्तान के पुलिस अधिकारियों में, किसी भी पाकिस्तान के आर्मी में इतनी ताकत नहीं हो रही है कि इस फ्लैग को हटा दे। आप सोच सकते हैं कई ऐसे वीडियो सामने आया है जहां पर लोगों ने घेर करके आर्मी ऑफिसर को पीटना शुरू कर दिया और उस क्षेत्र से भगा दिया है। तो यहां पर जो है प्रशासन ने पूरी तरह से हाथ खड़ा कर दिया। वही फ्लैग जो मैं एक्सप्लेन करके आपको बताया था, वही फ्लैग यहां पर ये चीजें दिखाया गया। देखिए आंसू गैस के गोले किस तरह से दागे जा रहे हैं, ये डॉन अखबार का खुद का दिया हुआ है, पाकिस्तानी अखबार का दिया हुआ है कि वहां पर किस तरह से स्थिति जो है बद से बदतर होती जा, चली जा रही है। ये मामला समझ में आ गया। अब चलिए, अब खुद वहां के प्राइम मिनिस्टर आ गए हैं शहबाज शरीफ, और स्थिति इतनी खराब कि अब शहबाज शरीफ को बयान देना पड़ रहा है। क्या क्या कह रहे हैं ये सबसे अहम हो जाएगा। देखिए इन्होंने सबसे पहले दुख चिंता जाहिर किया है और क्या लिखा है, ए जे के। ए जे के का मतलब जानते हैं? देखिए हम लोग क्या बोलते हैं, Pok, ये हिस्सा। चलिए फिर से उस हिस्सा पर चलते हैं ताकि आपको क्लियर हो जाए। मैप देखने से ना चीजें आसान होता है। तो हम लोग जो है इस हिस्सा को क्या बोलते हैं, Pok. देखिए पाक ऑक्यूपाइड कश्मीर, यही हो गया। और ये हिस्सा जो है, हालांकि ये हिस्सा जो है गिलगित बाल्टिस्तान का भी आता है ये पूरा, और ये जो है ए जे के बोलता है इस हिस्सा को, ये पूरा हिस्सा इसको बोलता है ए जे के, यानी कि आजाद जम्मू कश्मीर। आजाद जम्मू कश्मीर कहने का तात्पर्य है कि पाकिस्तान का कहना है कि ये भारत के हिस्से से हमने आजाद करा लिया है। ठीक है, ये मामला समझ में आ गया। और हम लोग इसको बोलते हैं कि अवैध रूप से पाकिस्तान का उस पर कब्जा बना हुआ है। तो देखिए यहाँ पर पाकिस्तान के प्राइम मिनिस्टर का ट्वीट है, इसीलिए मैंने शब्द पर आपको ध्यान दिलवाया कि इनका कहना है ए जे के, यानी कि जो आज़ाद जम्मू कश्मीर ये लोग बोलते हैं, तो वहाँ की स्थिति बहुत ख़राब है, मुझे उस पर चिंता है। ये सारी चीज़ें इन्होंने लिख करके भेजा है। अच्छा, अब यहाँ पर एक चीज समझिए, यहाँ पर ये कह, क्या कहना चाह रहे हैं, देखिए I have spoken to PM AJK. अब यहाँ पर देखिए ये क्या कहने का तात्पर्य इनका हुआ, ये कह रहे हैं कि मैं ये जो आजाद जम्मू कश्मीर है इसके प्राइम मिनिस्टर से बात करूंगा, ये जो आजाद जम्मू कश्मीर है इसके पीएम से बात करूंगा। देखिए यही बात कह रहे हैं, और कौन कह रहे हैं? पाकिस्तान के प्राइम मिनिस्टर कह रहे हैं। आप कहेंगे ये कैसी बातें हुई? देखिए वहां पर क्या होता है कि आज़ाद जम्मू कश्मीर जो पाकिस्तान बोलता है, जो Pok वाला हिस्सा है, वहां पर वो अलग से चुनाव कराता है, ठीक है, और वहां पर नाम मात्र के लिए आप समझ सकते हैं एक प्रधानमंत्री होता है। आप बिल्कुल सही सुन रहे हैं, पाकिस्तान का प्रधानमंत्री तो अलग है ही, लेकिन जो पाक ऑक्यूपाइड कश्मीर है हमारे अकॉर्डिंग और उनके अकॉर्डिंग जो है आज़ाद जम्मू कश्मीर, वहां पर एक अलग से वो प्रधानमंत्री नियुक्त करता है जो कि बस स्टाम्प होता है, बस नाम मात्र का होता है, उसको बहुत वैल्यू नहीं होता है। तो यहाँ पर जो फिलहाल सरकार है वह इमरान खान की पार्टी का सरकार है, ठीक है। इमरान खान खुद अभी जेल में उनको डाला हुआ है, उनकी वाइफ को भी नज़रबंद कर दिया है, तो विपक्ष को पूरी तरह से पाकिस्तान ने खत्म किया है। इसका असर जो है वहाँ के आप कह सकते हैं बाकी निवासियों पर भी पड़ रहा है। तो वहाँ इनका कहना है कि हम वहाँ के प्राइम मिनिस्टर से बात करेंगे और स्थिति को सामान्य करने की पूरी कोशिश करेंगे, लोगों का जो डिमांड है उसको हम फुलफिल करने की पूरी तरह से कोशिश करेंगे। ये सारी बातें, स्थिति आपको समझ में आ गया कि क्या पाकिस्तान के अंदर चल रहा है, ठीक है। अब मसला आगे बढ़ता है कि पाकिस्तान के अंदर ये चल रहा है तो क्यों चल रहा है, कौन से लोग जो हैं इसमें इन्वॉल्व हैं। देखिए मैंने पिछले दिनों एक लेक्चर लिया था, उसमें मैंने आपको इनका नाम बताया था। ये कौन है? अजीत डोभाल, एनएसए हैं, नेशनल सिक्योरिटी एडवाइजर, भारत के राष्ट्रीय सुरक्षा सलाहकार। ये भारत के जेम्स बॉन्ड भी कहे जाते हैं और पाकिस्तान जब जब इनका नाम सुनता है ना तब तक वो कांप जाता है। क्यों ऐसा मैं कह रहा हूं? एक ये सीनियर आईपीएस ऑफिसर हैं, तो ये जासूस बन करके बहुत लंबे समय तक पाकिस्तान के अंदर रहे, वहां से सूचना लेकर के भारत को देते रहे। आपने ये फिल्म देखा था, एक था टाइगर, टाइगर जिंदा है, ये सब जो सलमान खान का वो पूरा चलता है फिल्म, कई फिल्म आया उस पर, तो उसमें वो जासूसी का काम करता है। लगभग आप वैसा ही कह सकते हैं, इनके लाइफ से बहुत अधिक वह प्रेरित कहानियां हो, ठीक है। तो पाकिस्तान को डिस्ट्रॉय करने के लिए, पाकिस्तान को परेशान करने के लिए ये इनका जो है अहम योगदान माना जाता है, ठीक है। इनको आप जान ही रहे हैं, भारत के गृह मंत्री हैं, होम मिनिस्टर अमित शाह। यहाँ पर आपको प्राइम मिनिस्टर नजर आ रहे हैं और यहाँ पर आपको डिफेंस मिनिस्टर नजर आ रहे हैं राजनाथ सिंह। शहबाज शरीफ हैं पाकिस्तान के अभी जो प्राइम मिनिस्टर बने हैं, नव नवनिर्वाचित प्रधानमंत्री हैं, अभी फरवरी मार्च में ही ये फिर से शपथ लिए थे। और यह कौन है? तो पाकिस्तान के आर्मी चीफ हैं असीम मुनीर। अब यहाँ पर देख लीजिए, ये जो आर्मी के जो चीफ हैं मुनीर साहब, इनका इस पर जो है अधिकार जमाना जमाने की कोशिश रहती है कि किस तरह से पाकिस्तान की राजनीति पर वहां का आर्मी वर्चस्व बना सके। और ये भी यही कोशिश करते रहते हैं कि आर्मी जो है किस तरह से हमसे दूर रहे, और इन दोनों के बीच लगातार देखा जाता रहा है कि क्लैश होता रहा है। ये चीजें खुलकर के सामने अगर आपको देखना हो, जब इमरान खान प्राइम मिनिस्टर थे तब ये काफी देखने को मिला था। जब बाजवा वहां के जो आर्मी चीफ हुआ करते थे, इमरान खान प्राइम मिनिस्टर हुआ करते थे, तो काफी संघर्ष हुआ था। परवेज मुशर्रफ भी जब थे तो वो तो पूरी तरह सत्ता बदल करके वो राष्ट्रपति ही बन गए थे। तो लगातार वहां पर जो है प्रशासन के बीच, वहां के राजनीति के बीच और आर्मी के बीच संघर्ष चलता रहा है। तो ये चीजें जो है आगे चल करके पाकिस्तान के जनता के लिए नुकसानदेह हुआ है, जगह जगह गृह युद्ध जैसे स्थिति बना हुआ है। अब देखेंगे तो ये दो व्यक्ति एक तरफ हैं और देखिए ये चार व्यक्ति जो मेजर पर्सन, वैसे तो पूरी सिस्टम ही इन्वॉल्व रहता है किसी भी चीज में, लेकिन अगर मैं मेजर पर्सन की बात करूं तो ये दोनों एक तरफ और ये चार एक तरफ हैं। तो इन दोनों को ये चार जो है कहीं ना कहीं दबा रहे हैं। तो ये तो ये तो बोलेंगे ही कि भाई बड़ा चीटिंग है, नाइंसाफी है, हम दो ही हैं आप चार हैं। तो इनकी स्थिति जो है ना, ये चारों खराब किए हुए हैं और ये लगातार कह रहे हैं कि हम जो है समय के साथ Pok को वापस ले लेंगे। अभी कल का इनका इंटरव्यू मैं देख रहा था अमित शाह जी का, इन्होंने एक चुनावी रैली में एक पत्रकार को जवाब देते हुए कहा कि हम अभी वक्त बताना सही नहीं होगा, रणनीति बताना सही नहीं होगा कि Pok को भारत कैसे खुद में मिलाएगा और कब मिलाएगा, लेकिन इतना आप आश्वस्त रहिए कि हम जल्द ही इस पर काम करेंगे और हम Pok को भारत में मिला लेंगे। और राजनाथ सिंह जी का पहले ही बयान मैंने आपको बता ही दिया। ये पूरा ऑपरेशन जो वहाँ चल रहा है बहुत हद तक माना जाता है कि इनका निश्चित तौर पर एक जो माइंडसेट है पाकिस्तान को लेकर के, इनकी जो स्ट्रेटेजी है वह काफ़ी कारगर रही है। प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी के आपके जो विचार हैं उससे आप अवगत हैं ही। अब ये समझिए कि पाकिस्तान में आखिर इस तरह की स्थिति क्यों हुई होगी। लगातार जो है पाकिस्तान में बिजली का बिल बहुत महंगा होता जा रहा है, पर यूनिट जो बिल आ रहा है वह काफी ज्यादा महंगा हो रहा है। अब एक यूनिट का बिल जो है तकरीबन साठ रुपये तक जा रहा है, पाकिस्तानी रुपया की बात कर रहा हूं। इसके अलावा वहां पर लोगों का यह कहना है कि आर्मी के द्वारा या पुलिस के द्वारा काफी प्रताड़ित किया जा रहा है, भ्रष्टाचार जो है चरम पर है। चूंकि मैंने क्या कहा कि जो सत्ता है और आर्मी है, संघर्ष लगातार चलता जा रहा है और पाकिस्तानी आर्मी को दुनिया के सबसे करप्ट आर्मी में से एक जाना जाता है। आप बिल्कुल सही समझ रहे हैं, पाकिस्तानी आर्मी बहुत करप्ट मानी जाती है दुनिया भर में। तो ये जो है वहां पर संघर्ष लगातार उनका चल रहा है, टैक्स बहुत अधिक बढ़ा दिया गया है। अब देखिए वहां पर कर्ज पाकिस्तान पर इतना हो गया है कि पाकिस्तान कर्ज नहीं चुका पा रहा है। आईएमएफ ने तो इतना तक कह दिया है कि पाकिस्तान यदि अपने यहाँ वृद्ध लोगों को पेंशन देता है तो उस पर भी टैक्स लगाए और वो टैक्स लेकर के कर्ज जहां है तो कर्ज को चुकाए, यानी कि किसी भी तरह से पाकिस्तान अपना रेवेन्यू बढ़ाए, उसे जरूरत है, नहीं तो स्थिति और ज्यादा खराब होता जाएगा। महिलाओं को लेकर के लगातार कहा जा रहा है कि महिलाओं को बहुत अधिक शोषण का शिकार बनना पड़ता है, प्रताड़ित किया जाता है पुलिस के द्वारा, आर्मी के द्वारा, वहां के राजनेताओं के द्वारा, और ये सब चीजें जो है अंत में महंगाई ने और कमर तोड़ दिया। महंगाई की हालत वहां पर इस तरह से है कि लोगों को खाने के लिए आटा तक नहीं मिल रहा है। तो ये सारी स्थिति जो है वह तब्दील हो गया लोगों के असंतोष में, और यह निश्चित तौर पर गृह युद्ध में तब्दील होता दिख रहा है। एक तरफ जहां पाकिस्तान के लोग देख रहे हैं कि हमें पाकिस्तान में रहते हुए इतनी स्थिति खराब हमारी बद से बदतर जा रही है, दूसरी तरफ देख रहे हैं कि भारत लगातार बेहतर करता जा रहा है, विश्व का पांचवी सबसे बड़ी अर्थव्यवस्था भारत बन गया है और तीसरा बनेगा जल्द ही अगले दो तीन साल में। तो ये सब जो पाकिस्तान देखता है, पाकिस्तान के आम शहरी देखते हैं, तो निश्चित तौर पर अपने राजनेताओं से प्रश्न तो करते ही हैं। और Pok के लोग, जो गिलगित बाल्टिस्तान के लोग हैं, उनका तो कहना है भाई हम तो भारतीय हैं, हम तो पाकिस्तान के हैं ही नहीं, अवैध रूप से तुमने कब्जा कर रखा है तो हमें फ्री करो, हम अपनी स्थिति जो है वह तुम्हारे साथ रह के दयनीय क्यों करें, हम भारत के साथ रहने जाएं, हमारा जीवन स्तर वहां बेहतर हो। इन सब बातों के लिए को लेकर के अब जो है मसला काफी आगे बढ़ गया है, गृह युद्ध में ये चीजें तब्दील हो गई है। आईएमएफ और पाकिस्तान का रिश्ता क्या है? देखिए, पाकिस्तान हर जगह कटोरा लेकर के घूमता रहता है कि कुछ फंड मिल जाए, कुछ पैसे मिल जाए। आईएमएफ के पास भी जाता है और आईएमएफ ने कई बार फटकार लगाया है कि हम आपको पैसा नहीं दे सकते हैं। विकास दर को लेकर के अगर मैं बात करूं तो आईएमएफ ने जो है फाइनेंशियल ईयर फाइनेंशियल 2024 में इसका विकास दर जो है घटा करके दो प्रतिशत से इसे घटा दिया है। तो अब यहाँ पर समझ समझ सकते हैं कि किस तरह से पाकिस्तान की स्थिति लगातार खराब होती जा रही है। आईएमएफ ने एक और सजेशन दिया रेवेन्यू को लेकर के कि आप जो है अपने रेवेन्यू का जो 60 परसेंट आए, अब देखिए 60 परसेंट ये कहा है आईएमएफ ने कि क्या करना है आपको, ऋण चुकाने पर खर्च करना है। अब जरा सोचिए, यानी कि आपके पास सौ रुपया हो, ठीक है, और आपको जब भी सौ रुपया मिले तो आपको कहा जाए कि साठ रुपया का तुमको कोई काम नहीं करना है, साठ रुपया सबसे पहले तुमने जिन जिन लोगों से कर्ज लिया है उन सभी लोगों को दे दो। समझ में आ रहा है? तो कुल मिलाकर के आपके पास कितना रुपया बचा? केवल चालीस रुपया। अब चालीस रुपया में सारा काम करना है। अब सोच लीजिए, आप मुखर्जी नगर में रहते हैं या जहां भी पढ़ते होंगे, आपके घर से आपके पेरेंट्स जो हैं पैसा भेजते होंगे। जैसे ही पैसा आया अकाउंट में महीने में, तो आपके पास तो बहुत सारे खर्चे होते होंगे। तो उससे पहले ही कह दिया गया कि जितना भी पैसा मिला है उसमें 60 परसेंट जो है आप कर्ज चुका दो, क्योंकि आपके पास बहुत ज़्यादा कर्ज हो चुका है। दस हज़ार आया है तो दस हज़ार में से पहले ही छः हज़ार जो है दोस्तों से उधारी वगैरह लेकर के जो एक महीना में रखे हो जल्दी से चुकाओ। अब यहाँ पर चार हजार ही आपके पास बचा है। अच्छा, यहाँ पर देखिए, गार्जियन ने तो आपको दिया दस हजार, वो तो समझ रहे हैं कि मैंने बच्चे को दस हजार दे दिया, लेकिन आपका जो मिसमैनेजमेंट है, आपकी जो फाइनेंशियल कंडीशन है, फाइनेंशियल लिटरेसी का आप में जो अभाव है, ये सब आप पर ज़्यादा कर्ज बढ़ा दिया है, तो आप ये चुकाइए। अब आपके पास केवल चार हज़ार है और काम है दस हज़ार का, फिर क्या करेंगे आप? कटौती करेंगे या तो या तो फिर कहीं दूसरे जगह पे पहुंचेंगे, किसी फ्रेंड के पास, यार थोड़ा पैसा दे दो, रूम रेंट नहीं दे पाए, मेस वाले को देना है, लाइब्रेरी में देना है, बुक खरीदना है, नया कोर्स ज्वाइन करना है, कुछ कोचिंग वाले को देना है, ये सारी समस्याएं आपके समय समक्ष होगा। यही समझ लीजिए पाकिस्तान के समक्ष हो रहा है। और आईएमएफ लगातार पाकिस्तान को फटकार लगा रहा है कि आप पर इतना ज़्यादा कर्ज हो गया है कि अब हम आपको पैसा नहीं दे सकते हैं। इनफैक्ट आईएमएफ जो है दुनिया के अन्य बैंक से भी कर रहा है, चाहे वर्ल्ड बैंक हो, एशियन बैंक हो, सबसे कि भैया इनको पैसा देना बंद कर दीजिए, ये चुका नहीं पाएंगे, ये कंगाल हो जाएंगे आगे चल के। और कंगाल हो नहीं जाएंगे बल्कि हो ही चुके हैं। और जिस तरह से चीन का प्रभाव बढ़ता जा रहा है, सीपैक प्रोजेक्ट, पाकिस्तान कभी सोचता था कि सीपैक प्रोजेक्ट से उसे बहुत फायदा होने वाला है। सीपैक प्रोजेक्ट के बारे में आप जानते ही होंगे, यहाँ पर पड़ जाता है ग्वादर, ग्वादर से ये आगे बढ़ता है बलूचिस्तान से होकर सिंध पंजाब होते हुए ये आगे बढ़ते हुए ये चल जाता है शिनजियांग में, जो चीन का है। तो चीन को तो इससे फायदा है, चीन यहाँ पर इन्वेस्टमेंट कर रहा है, लेकिन पाकिस्तान को भी तो पैसा देना है। तो समय के साथ देखा गया पाकिस्तान ने सोचा था ये प्रोजेक्ट उसके लिए बहुत अच्छा हो सकता है, लेकिन इसका पड़ गया उल्टा, पाकिस्तान के लिए यह कंगाली का कारण बन गया। तो एक समस्या यह भी आ गई। तो यहां पर आप समझ लीजिए आगे चल करके कि पाकिस्तान के पीओके और गिलगित बाल्टिस्तान में तो गृहयुद्ध जैसी स्थिति चल ही रही है पिछले कुछ दिनों से। अब एक नजर डालते हैं कि पाकिस्तान के अन्य जगहों पर क्या चल रहा है। देखिए ऐसा नहीं है कि सिर्फ पीओके को लेकर के स्थिति खराब है। देखिए ये मैप जो आप देख रहे हैं ना पाकिस्तान का, यहाँ मैं दो तीन मैप लगाया हूं इसी वजह से कि आप सही मैप समझ पाए। मैं देखता हूँ बहुत सारे लोग यूट्यूब पर जो लेक्चर लेते हैं या आप गूगल करते होंगे जो मैप मिलता है, बहुत सारे वेबसाइट पर जो मैप लगाया जाता है भारत को लेकर के भी और पाकिस्तान को लेकर के भी, तो मैप बहुत गलत रहता है और आप लोग कई बार मैप को समझ नहीं पाते हैं। देखिए पाकिस्तान का जो जेन्युइन मैप होना चाहिए, ओरिजिनल मैप होना चाहिए, वो यही होगा, ठीक है। अब यहां पर आप कहेंगे ये वाला क्या लगा हुआ है, तो यह मैप जो लगा हुआ है वह पाकिस्तान के अकॉर्डिंग लगा हुआ है, ठीक है। पाकिस्तान इस मैप को लेकर के चलता है क्योंकि ये वाला जो हिस्सा आप देख रहे हैं ना, ये वाला, ये वाला हिस्सा जो देख रहे हैं और ये वाला हिस्सा जो आप देख रहे हैं ये, तो ये है गिलगित बाल्टिस्तान और ये है पीओके। तो भारत जो है अपने मैप में इसे शामिल करता है। देखिए यहां पर आपको दिख रहा है ना, भारत अपने में इसे शामिल कर रहा है, ये वाला हिस्सा ऐसे करके। लेकिन अगर पाकिस्तान के नजरिए से देखेंगे तो पाकिस्तान इस हिस्से को खुद में शामिल करेगा और इस हिस्से को कहेगा आजाद जम्मू कश्मीर। देखिए यहाँ कर भी रहा है ना, लिखा हुआ है आजाद जम्मू कश्मीर इस जगह को। तो इस मैप को हमें यह समझना है कि पाकिस्तान का मैप जो है वह इतना तक ही है, इधर से इधर ही है, ठीक है, यह तो उसने ऑक्यूपाइड कर रखा है, उसका ये जगह है नहीं, ये हमारा जगह है। तो उसका ओरिजिनल मैप जो है वह ये वाला हो जाएगा, यानी कि इस हिस्से पर आपको विशेष ध्यान देना है। यहाँ से इस मैप से और ये क्लियर हो गया, और जब आप इस मैप में आएंगे तब यहाँ पर आपको और क्लियर हो जाएगा कि यहाँ पर अगर आप देखेंगे साउथ एशिया का मैप है, उसमें दो पड़ोसी राष्ट्र पाकिस्तान और भारत की स्थिति, और इस वाले एरिया पर अगर आप नजर दौड़ाएं तो देखिए जैसा मैंने कहा था ये वाला इतना, तो यहाँ से इस तरफ जो है पाकिस्तान है इतना तक, और ये यहाँ से भारत का हिस्सा पड़ जाता है ऑफिशियली। अब जरा देखिए कि मैंने कहा कि पाकिस्तान में सिर्फ Pok और गिलगित बाल्टिस्तान में स्थिति नहीं खराब है, बल्कि पाकिस्तान के अन्य हिस्सों की भी स्थिति बहुत खराब मानी जा रही है। जैसे कि बलूचिस्तान को लेकर के, बलूचिस्तान में बलूच लोग रहते हैं। अब बलूच लोगों का क्या डिमांड है? मैंने पहले भी कहा कि यहाँ पर जो ग्वादर पोर्ट बन रहा है, तो ग्वादर पोर्ट को लेकर के समस्याएं काफी ज्यादा जो है वह बढ़ता हुआ नजर आया। क्यों? क्योंकि यहाँ पर चीन ने इन्वेस्टमेंट किया, चीन अपनी बस्तियां बसा रहा है, अपने इंजीनियर रख रहा है वहां पे, और यहाँ के लोगों की जो स्थानीय भाषा है, उनकी जो सभ्यता संस्कृति है, उसको खत्म कर रहा है लगातार। तो बलूच लोगों का चीन के लोगों से लगातार झड़प हो रहा है, और चूंकि चीन ने यहाँ प्रोजेक्ट में पैसा लगाया है, तो पाकिस्तान की आर्मी क्या कर रही है, चीन के लोगों को प्रोटेक्ट कर रही है, और अगर झड़प हो रहा है तो बलूचिस्तान के लोगों को ही सरकार दबाने की कोशिश कर रही है। इस वजह से क्या हो रहा है, बलूचिस्तान के रहने वाले लोग जो बलूच लोग हैं और पाकिस्तानी आर्मी और पुलिस सरकार में दोनों में संघर्ष हो रहा है। तो इस जगह में ऑलरेडी जो है वह सिविल वार चल रहा है, गृह युद्ध चल रहा है। सिंध को लेकर के आप देखेंगे अक्सर वहां पर लोग सड़कों पे उतर रहे हैं और कह रहे हैं कि सिंध को जो है आजाद करो, हम पाकिस्तान के साथ नहीं रहना चाहते। ठीक है, तो सिंध की भी यही स्थिति चल रहा है। पंजाब को लेकर के बात करते हैं। पंजाब जो है पाकिस्तान का सबसे समृद्ध राष्ट्र है। आप ये कहें कि ये रीढ़ की हड्डी है पाकिस्तान के लिए, तो ऐसा कहना गलत नहीं होगा। राजनीतिक दृष्टिकोण से भी और आर्थिक दृष्टिकोण से भी पाकिस्तान का यह राज्य जो है उसके लिए बहुत महत्वपूर्ण हो जाता है। लेकिन यहाँ के जो हालात हैं वो बहुत अच्छे हैं नहीं। एक तो राजनीतिक अस्थिरता काफ़ी देखी जा रही है, और वही फिर बातें, क्योंकि ये पंजाब जो है तो जाहिर सी बात है भारत का ये हिस्सा इधर भी तो पंजाब पड़ता है, तो यहाँ पर देख रहे हैं कि समृद्धि हो रहा है और यहाँ पर जो है धरातल में ये गिरता जा रहा है, तो यहाँ के लोग भी ये सड़कों पर निकल करके सामने आ रहे हैं। यह जो आप देख रहे हैं खैबर पख्तूनख्वा, तो यहाँ पर भी लगातार देखिए, यहाँ जो तालिबान का मूवमेंट अफगानिस्तान के तरफ से लगातार चलता रहता है। मलाला यूसुफजई को जानते हैं, जिनको शांति पुरस्कार दिया गया, सबसे कम उम्र में तालिबान ने उन पर अटैक कर दिया था, वो इसी एरिया की रहने वाली थी। तो यहाँ पर जो है लगातार संघर्ष अफगानिस्तान के साथ चल रहा है, तो यह एरिया भी उसका डिस्टर्ब रहता है। और Pok और गिलगित बाल्टिस्तान का तो मैंने कह ही दिया कि ये भारत का हिस्सा, और भारत कह रहा है कि हम इसको लेकर के रहेंगे, और Pok के रहने वाले लोग कह रहे हैं कि हमें अब आज़ाद कर दो, नहीं तो हम जो है वो सड़कों पे उतर आए और संघर्ष करते रहेंगे। तो पूरी पाकिस्तान की स्थिति अगर आप देखेंगे तो आपको नजर आएगा कि पूरी तरह से यह एक फेल्योर स्टेट हो चुका है। ठीक है, एक ऐसा देश जो भारत से अलग होकर के 1947 में बना, धर्म के आधार पर बना, लेकिन उसके बाद से उसने अपनी जनता का ना विशेष ख्याल रख सका, ना अर्थव्यवस्था की सेहत का ख्याल रखा, ना राजनीतिक स्थिरता वहां पर रही। जो भी प्राइम मिनिस्टर पाकिस्तान के बने हैं आज तक, या तो वो देश छोड़ करके भागे हैं, यूरोप अमेरिका जाकर के शरण लिए हैं, या फिर जेल के अंदर डाले गए हैं, या फिर उन्हें जो है वहां पर आप कह सकते हैं आतंकवादियों के द्वारा मार दिया गया है। तो राजनीतिक अस्थिरता इतनी चरम पर पाकिस्तान में बना हुआ है। वहीं दूसरी तरफ भारत का देखेंगे तो भारत लगातार निरंतर जो है विकास के गाथाएं लिख रहा है और कहा जा रहा है कि अभी पांचवी सबसे बड़ी अर्थव्यवस्था हम हैं, आने वाले दो तीन सालों में जो है हम विश्व की तीसरी सबसे बड़ी अर्थव्यवस्था बनने वाले हैं अमेरिका और चीन के बाद। तो इन सब चीजों को लेकर के पाकिस्तान के लोग जो है लगातार अब अपनी सरकार के साथ संघर्ष करते हुए नजर आ रहे हैं। इस पर एक संभावित प्रश्न है, Pok भारत के कौन से राज्य का हिस्सा है? यहां पर चार विकल्प मैंने दिया है, हिमाचल प्रदेश, पंजाब, जम्मू कश्मीर, उत्तराखंड। आपको ध्यान रखना है, Pok Pak occupied kashmir भारत के किस राज्य का हिस्सा है, यह आपसे पूछा गया है। तो आपको जो भी जवाब समझ में आता हो कमेंट बॉक्स में आप जरूर लिखिए। ये पूरे घटनाक्रम पर क्या आपका विचार है कमेंट बॉक्स में जरूर लिखिए। क्या आप भी इस बात से सहमत हैं? हमारे जो डिफेंस मिनिस्टर हैं राजनाथ सिंह, उनका कहना है कि भाई हमें मिलिट्री ऑपरेशन नहीं करना पड़ेगा। तो आपको भी क्या लगता है कि भारत कुछ ना करे, स्वतः ही जो है Pok हमारे पास आ जाएगा, भारत से मिल जाएगा, हमें शामिल हो जाएगा? अपने विचार जो भी हैं आप कमेंट बॉक्स में जरूर लिखिए। आज के लेक्चर में इतना ही रखते हैं, किसी दूसरे लेक्चर में किसी दूसरे मुद्दे के साथ आपसे पुनः मुलाकात होगी। अपना बेहद ख्याल रखिए। Thank you.